यस प्यारे प्यारे बच्चों, सर बहुत डर लग रहा है एग्जाम में कि सर सितंबर एग्जाम में हम पास होगे कि नहीं होगे। सर जून एग्जाम में बच्चों को लॉ में बहुत कम मार्क मिले, कई बच्चों में लॉ में फेल तो नहीं हो जाऊंगा सर। बच्चों ऐसे बहुत सारे डाउट्स आपके मन में आ रहे होंगे। I am very sure बच्चों कि आपका दिल बहुत धक धक कर रहा होगा। पर बच्चा पार्टी टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, because अपने पूरे एक्सपीरियंस को यूज करके बच्चा पार्टी मैं आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूं एक forty-five days law strategy. And I am बच्चा पार्टी प्रीटी कॉन्फिडेंट कि अगर आप इस स्ट्रेटेजी को यूज करते हो तो बच्चों लॉ में चक दे फट्टे हो जाने हैं। तो बच्चों अगर आप मुझे पूछो कि सर हम कब अश्योर हो सकते हैं कि हमारी लॉ की पढ़ाई हो चुकी है एंड लॉ के एग्जाम में हम रिस्पेक्टिव मार्क्स स्कोर करेंगे, बच्चों this are what is required. ये कुछ बच्चों टिप्स है जो आप लोगों ने एनी how बच्चों कंप्लीट करना चाहिए अगर बच्चों आपको कंफर्टेबल मार्क्स स्कोर करना है लॉ एग्जाम में। नंबर वन बच्चों कम से कम दो से तीन बार आपने पूरा लॉ बच्चों रिवाइज करके जाना चाहिए। उसमें भी बच्चा पार्टी जो एक कंसेप्ट है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है बच्चों, वो आप लोगों ने याद कर लेना चाहिए। नंबर टू बच्चों राइटिंग प्रैक्टिस बहुत मस्त है, because कई स्टूडेंट्स को यही नहीं समझता कि सर लॉ को लिखते कैसे हैं। नंबर थ्री बच्चा पार्टी कम से कम एमटीपी आरटीपी पास एग्जाम्स के क्वेश्चंस एंड इवन बच्चों मॉड्यूल के भी क्वेश्चंस आप लोगों ने सॉल्व करना चाहिए। सर कितने एमटीपी आरटीपी सॉल्व करना है बच्चों? कम से कम पिछले पांच एग्जाम्स के। And last but not least बच्चों कम से कम एग्जाम में दो टेस्ट सीरीज तो बच्चों देख के जाओ। आईसीआई के बच्चों मॉक टेस्ट पेपर्स होते हैं, फिजिक्स वाला के बच्चों बहुत अमेजिंग टेस्ट सीरीज होती है। मेक श्योर कि बच्चों कम से कम एक या दो तो टेस्ट सीरीज आपको देख के एग्जाम के पहले जाना ही है, ताकि आप देख सको बच्चों कि आपकी गलती कहां कहां हो रही है लिखने में। अब सर इन सब को कैसे कैसे सर हम कवर करेंगे, तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों टाइमलाइन के हिसाब से मैंने आपको सारी चीजें दी हुई है। से आज जब अच्छा आप वीडियो देख रहे हो एक अगस्त है, मेक श्योर बच्चों कि थर्टी फर्स्ट अगस्त का तक बच्चों आपका एक कंप्लीट रिवीजन हो जाए। एंड आपकी बच्चों इसी प्रॉब्लम को तो सॉल्व करने के लिए बच्चों मैंने आपके लिए लेके आया है OTM Series. तो OTM Series के थ्रू नंबर वन बच्चों मैं आपको पूरा लॉ रिवाइज भी करवा रहा हूं। नंबर टू बच्चों एक दिन हम रिवीजन करते हैं, एक दिन हम राइटिंग प्रैक्टिस करते हैं। एंड राइटिंग प्रैक्टिस हुई बच्चा पार्टी इस एग्जाम के एंड पिछले कुछ एग्जाम्स के बच्चों में R T P M T P R T P M T P बच्चों क्वेश्चन ही डिस्कस कर रहा हूं। तो अगर आप बच्चों मेरे साथ OTM Series करोगे तो नंबर वन बच्चों आपका मेरे साथ में एक बार रिवाइज हो जाएगा।
नंबर टू बच्चा पार्टी, ठीक है, आप लोग की राइटिंग प्रैक्टिस हो जाएगी। एंड नंबर थ्री बच्चों, O T M Series में जो मैं नोट्स दे रहा हूं उसमें इस और पिछले एग्जाम्स के बच्चों आर टी पी एम टी पी भी आपको सॉल्व करवा रहा हूं। Then बच्चों थर्टी फर्स्ट अगस्त तक अगर आप O T M series continue करते हैं बच्चों तो एक बार आपका लॉ का रिवीजन मेरे साथ में हो जाएगा। एक बार बच्चा पार्टी मैंने लॉ के मैराथन्स डाले हुए हैं, तो मैराथन्स के थ्रू भी बच्चों इसके बाद आपने एक बार और रिवाइज कर लेना चाहिए। सर जैसे ही लॉ दो बार रिवाइज हो जाता है तुरंत इसके बाद बच्चा पार्टी आप लोग टेस्ट सीरीज दे सकते हैं, या तो बच्चों आई सी ए आई के, फिजिक्स वाला के, दोनों भी टेस्ट सीरीज बच्चों आप लोगों ने अटेम्प्ट करना चाहिए एटलीस्ट दो एग्जाम्स। एंड उसके बाद बच्चों तीसरी रिवीजन आपकी होगी एग्जाम डेट पे। तो इस शेड्यूल को बच्चों अगर आप फॉलो करेंगे तो आपका नंबर वन लॉ रिवाइज हो गया तीन बार कम से कम। नंबर टू बच्चा पार्टी, ठीक है, आपकी टेस्ट सीरीज कम से कम एक दो सॉल्व हो गई, राइटिंग प्रैक्टिस होगी बच्चा, एंड आर टी पी एम टी पी पिछले चार पांच एग्जाम के भी बच्चों आप लोगों के सॉल्व हो जाएंगे। तो this is a very very ठीक है गुड स्ट्रेटजी जिससे बच्चों आप अपने लॉ को बहुत अच्छे से कवर कर सकते हो। और बच्चों जिन स्टूडेंट्स का लॉ बहुत वीक है, याद रखना बच्चों बीच के किसी संडेज को पकड़ के भी आप लोग बच्चों एक या दो टॉपिक को रिवाइज कर सकते हो। कुछ और important tips for your law preparation. Number one बच्चों, जितने भी एक कंसेप्ट है, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, उसे बच्चों आपको याद करना पड़ेगा। स्पेशली सर पूरा लॉ अगर याद नहीं होता बच्चों तो कम से कम आप लोगों को कीवर्ड्स तो सारे याद करने पड़ेंगे। नंबर थ्री बच्चों, कोशिश करो कि हर दिन एक क्वेश्चन तो बच्चों अब से लेके एग्जाम तक आपको लिखना ही है। जितने ज्यादा बच्चों क्वेश्चन आप लिखोगे उतने ज्यादा कंफर्टेबल हो जाएंगे आप लॉ में। बच्चों लॉ सब्जेक्ट डिफिकल्ट नहीं है, बस याद रखना प्रॉपर स्ट्रेटेजी अगर आप यूज करते हो तो बच्चों आप इस सब्जेक्ट में बहुत एक्सेल कर सकते हो। और मुझे रिसेंटली बच्चों कई स्टूडेंट्स से ये रिस्पॉन्स मिल रहा है कि सर सितंबर को काम टाइम कम बचा हुआ है, सर सितंबर को छोड़ के क्या हम जनवरी एग्जाम में शिफ्ट हो जाए। तो उन सारे बच्चों के लिए बच्चों मैं यही चीज एक लेके आया हूं कि मंजिल मिले ना मिले ये मुकद्दर की बात है, मंजिल मिले ना मिले ये मुकद्दर की बात है, हम कोशिश भी ना करें ये तो बच्चों गलत बात है। तो भाई सितंबर पास होंगे नहीं होंगे बच्चों ये हमें नहीं सोचना है।
हमें सिर्फ अपना पूरी तैयारी, पूरी लगन, पूरी मेहनत के साथ में सितंबर एग्जाम देना है। फिर बच्चों पास होना फेल होना बात की बात है, बट बच्चों अगर आप सितंबर छोड़ ही दोगे तो बच्चों वैसे ही सितंबर एग्जाम में आप फेल हो गए। तो याद रखिए सितंबर एग्जाम बच्चों पूरे दिलो जान से ताकत लगा के बच्चों मेहनत करें। You never know, अगर बच्चों सब कुछ सही जगह पे हो गया तो there is a huge chance you can pass September exam with flying colours. So this is Kunal Mandhania signing off. अगर बच्चों आपको लॉ के सब्जेक्ट से रिलेटेड और कोई भी डाउट है तो बच्चों कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बता सकते हैं। Okay, bye bye everyone, God bless you all, take care.